आज हम बनाएँगे एकदम बढ़िया सा फ्लेवर के साथ और आसान तरीके से मैक्रोनी मसाला पास्ता। बनाना जितना आसान, खाने में उतना ही टेस्टी। बस पंद्रह मिनट और घर पे बन के तैयार। तो चलिए इंडियन स्टाइल में मैक्रोनी मसाला पास्ता बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पास्ता को बॉईल करेंगे। मैंने यहाँ पे लिया है दो कप पानी और इसे हम मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए उबाल लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून ऑयल और हाफ टी स्पून नमक। और अब हम इसमें एक कप मैकरोनी पास्ता डालकर पानी में अच्छे से मिलाएँगे। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और पाँच सात मिनट तक इसे उबाल लेंगे। जैसे ही पास्ता उबलने लगेंगे, इसके शेप और कलर में आपको फ़र्क दिखने लगेगा। बीच में एक दो बार इसे चला लेंगे। पास्ता जो है वो उबल के रेडी है, तो इसे अब हम चप्पू से काट कर देख लेते हैं। अब हम इसे स्ट्रेनर में छान कर पास्ता ओवर कुक ना हो इसलिए इसके ऊपर हम थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे। और अब इस स्ट्रेन किए हुए पास्ता को साइड में रख कर चलते हैं अब अगले स्टेप में। यहाँ पे मैंने लिया है एक टेबलस्पून बटर। आप चाहे तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर दोनों इक्वल ले सकते हैं। बटर मेल्ट होते ही अब हम इसमें डाल देंगे दो बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर को अब हम बटर में एक मिनट तक भून लेंगे। इससे क्या होगा कि बटर का एक बढ़िया सा फ्लेवर टमाटर में आ जाएगा। अब हम टमाटर को पकाने के लिए दो मिनट तक कवर करके छोड़ देंगे। टमाटर अच्छे से पक गए हैं और इसमें से बटर जो है वो अलग हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ प्याज और कटा हुआ एक हरा शिमला मिर्च। सब्जियों को मिलाकर दो मिनट तक भून लेंगे। यहाँ पे आप कोई भी कलर की शिमला मिर्च ले सकते हैं। हरी शिमला मिर्च और लाल टमाटर से एक बढ़िया सा कलर कॉम्बिनेशन आएगा। बस ऐसे चलाते रहेंगे और धीरे-धीरे प्याज का कलर जो है वो चेंज होता जाएगा। सब्जियाँ हमारी पक चुकी है और अब हम इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून टोमेटो सॉस। आप चाहे तो थोड़ा कम ज़्यादा भी ले सकते हैं। एक टेबलस्पून मेयोनीज़। अब half tablespoon black pepper powder और चिली फ्लेक्स डालकर अच्छे से मिला लें। सॉस और मेयोनीज़ अच्छी तरह सब्जियों में मिलाने के बाद अब हम डाल देंगे उबले हुए मैकरोनी पास्ता। अच्छे से मिला लें। अब हम लास्ट में डाल देंगे एक टीस्पून जितना पास्ता का मसाला। अगर आप इसके बिना बना रहे हो तो थोड़ा सा नमक डाल दीजिएगा। मिलाकर आधे मिनट तक पकाएंगे। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही सरल रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। गैस की फ्लेम कर देते हैं ऑफ और सर्व करने के लिए पास्ता रेडी है।